Welcome back to ssc preparation. बात करने वाले हैं हिमाचल प्रदेश में होने वाली agniveer bharti 2022 के बारे में। तो हिमाचल प्रदेश में 5882 सीटें जो है वो अग्निवीरों की भरी जाएंगी। अग्निवीर भर्ती की पूरी जानकारी के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करें, वहीं से आप लोग ऑफिशियल नोटिफिकेशंस को डाउनलोड कर सकते हैं। Please show support, like, share and subscribe to our channel for more videos. सबसे पहले आप लोग सीट्स का डिस्ट्रीब्यूशन चेक कर सकते हैं। तो हिमाचल की मैं बात करूं तो 5882 जो वैकेंसीज हैं वो अग्निवीरों की इस वर्ष भरी जाएंगी। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देख लेते हैं। अगर आप लोग Agniveer general duty all arms के लिए जो है अप्लाई करना चाहते हैं तो एज लिमिट साढ़े सतारह से लेकर तेईस वर्ष रहेगी। टेंथ पास आप होने चाहिए, फोर्टी फाइव परसेंट आपका एग्रीगेट होना चाहिए टेंथ में और थर्टी थ्री परसेंट हर एक सब्जेक्ट में आपके मार्क्स होने चाहिए। साथ में ही अगर आप लोग अग्निवीर टेक्निकल ऑल आर्म्स के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो एज लिमिट साढ़े सतारह से लेकर तेईस वर्ष, ten plus two intermediate exam pass in science, physics, chemistry, math and English और मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए और आपके हर एक सब्जेक्ट में कम से कम फोर्टी परसेंट मार्क्स जरूर होने चाहिए। अगर आप लोग Agniveer technical aviation and ammunition examiner के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो क्वालिफिकेशन टेन प्लस टू या फिर intermediate exam pass from any recognised state educational board like N I O S और I T I course of minimum one year required in the field with N S Q F level four और अबव। तो यहाँ पर प्लस टू पास होने के साथ साथ आप लोगों के लिए जो है वो आई टी आई का डिप्लोमा भी मांगा गया है। अगर आप लोग अग्निवीर स्टोर कीपर और क्लर्क की वैकेंसी के लिए आवेदन करना चाहते हैं, एज लिमिट सभी के लिए सेम ही है, क्वालिफिकेशन टेन प्लस टू या आपने जो है इंटरमीडिएट एग्जाम पास किया होना चाहिए आर्ट्स कॉमर्स साइंस में और सिक्सटी परसेंट मार्क्स का आपका एग्रीगेट होना चाहिए, मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स तो हर एक सब्जेक्ट में भी चाहिए। Scoring fifty percent in English, math, account, book keeping in class twelfth is mandatory. Agniveer tradesman all arms qualification आपकी टेंथ पास चाहिए, no stimulation of aggregate meaning यहाँ पर आपकी हर एक सब्जेक्ट में परसेंटेज नहीं बोली है, बस आपका जो है हर एक सब्जेक्ट में थर्टी थ्री परसेंट से अबव मार्क्स चाहिए। यानी कि अगर आप पास हैं, टेंथ पास हैं तो आपके हर सब्जेक्ट में वैसे भी थर्टी थ्री परसेंट से अबव मार्क्स ही होंगे। अगर आप अग्निवीर ट्रेड्समैन ऑल आर्म्स की वैकेंसी के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्वालिफिकेशन एट्थ पास रखी गई है, एट्थ पास आप होने चाहिए और बाकी आपकी परसेंटेज मेंशन नहीं की गई है कि एट्थ में आपकी कितनी परसेंटेज चाहिए या अलग-अलग सब्जेक्ट में मिनिमम कितनी परसेंटेज चाहिए। जस्ट थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स आपके होने चाहिए, आप एट्थ पास होने चाहिए तो आप Agniveer in tradesman all arms के लिए जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। तो अग्निवीर की इस भर्ती प्रक्रिया के लिए सोमवार तक नोटिफिकेशन जो है वो जारी हो सकता है और इस साल के अंत तक पूरे भारतवर्ष में छियालीस हज़ार अग्निवीरों की जो है वो बैच शुरू की जाएगी। बाकी हमने अग्निवीर भर्ती के ऊपर एक डिटेल वीडियो बनाया है कि चार साल के लिए आपको कैसे रिक्रूट करेंगे, कितनी आपको सैलरी दी जाएगी, रिटायरमेंट के ऊपर आपको क्या मिलेगा, तो आप उस वीडियो को एक बार जरूर चेक करें। Please show support, like, share, subscribe to our channel for more videos. Thanks for watching.